हेलो एबरीवन में हूँ सरोजीत आप लोग को आमरा यूट्यूब चनल में हार्दिक सागते गाइस अगर आपको मैथमेडिक्स में बहुत इंट्रेस्ट है मतलब गनीत सब्जेट आप बहुत पसंद करते तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही मज़दार होगा दोस्तो क्या आप जानते है कोई सबी नंबर का आप जिस तरो बर्गमनल मतलब इसकार रूट निकलते हैं सेम उसी तरो एक सिष्टेम इवस करके कोई सबी नंबर का जितना भी बड़ा क्यूँ ना हो उसका घनमुल मतलब क्यूब रूट भी simple division पद्धती मतलब भाग्स पद्धती उसकर करके आसानी से निकल चाहिए इस प्रोसेस का जो main rule या formula है इस screen पर है आच्छा से देख लिजी ताकि ये पुरा pull process आप लोगो पुरा अच्छा से समझ में आ जाए इसलिए एक बड़ासा number देखे मतलब large number देखे में आप लोगो दिखा देता है ये कि दूस्तो ये कितना बड़ा एक संक्या है सापोस इस संक्या का आप लोगो को घनमुल मतलब cube root निकलने के लिए बोला कि ये नमबर का घनमुल मतलब cube root कितना होगा तो दोस्तो cube root यानि घनमुल निकलने के लिए सबसे पहले ये संक्या आप direct जैसा है इसा लिग दीजिए उसके बाद दोस्तो दाये और से मतलब right side से 33 का division करके 33 number करके आपको 3 division करके एक एक ग्रूप में आपको partition करना है दोस्त यह देखिए दोस्तो 3-3 group में आप partition कर दीजिए ये जितना partition हो गया हो गया अभी दोस्तो last partition में जितना number आया है और 2 digit हो तिन जिर जो भी number आया है यहाँ पर 622 आया है last partition में जो भी हो आप दोस्तो उपर में आपको कोशंट मतलब भागपल में एसा एक number बेटाना चाहिए जिसका cube करने से less than or equal to ये 622 होता है मतलब last partition में last group में जो संख्या आया है यहाँ पर 622 है ये 622 से कौम होना चाहिए या उसका बराबर होना चाहिए इसा एक number आप चूस कर लीजिए यहाँ पर उपर में suppose अगर हम दोस्तो पहले 1 से ट्राइ करेंगे ये एक trial process है दोस्तो 1, 2, 3 करके इस तरो हम कोशिश करते रहेंगे और दखते रहेंगे कि किस संख्या पर जाके ये सही रहता है जैसे दोस्तो आप लोग को मालूम है 1 cubicle to 1, 2 cubicle to 8, 3 cubicle to 27, 4 cubicle to 64 मतलब ये संख्या cube मतलब ये सं संख्या दोस्तो तिन बार गुना करना होता है same to same thing का तिन बार लिखके उसको multiply करना है तो दोस्तो ये देखिए 8 cubicle to 512 होता है और 9 cubicle to 729 होता है लेकिन दोस्तो हाप लोग का समने यहाँ पर दिखाए देरा है last partition group में जो number है ये 622 है लेकिन ये 512 जो है 622 से चोटा है ले इसलिए 8 बेटाना है उसके बाद इसका जो 8 cube का result है 512 यहाँ पर बेटा देना है उसके बाद दूस्तो इसको जिस्तरों हम लोग भाग में करते हैं नीचे वाला संख्या को उपर वाला संख्या से मैनस कर दिजिए मतलब घटा दिजिए घटा के यहाँ पर नीचे बटा द है जो कि दूस्तो इहाँ पर जो डिवाईजर है मतलब भाजक और यह जो कॉशंट है मतलब भाग फोले यह दुनों गुना करके multiply करके यह जो नंबर है यह होना चाहिए यह तो इससे चुटा होना चाहिए तो दोस्तो अब इसके लिए एक rule है इसको बूलहता है मैरा में जो भाजक होगा वो भाजक होगा 30 इन्टू पहले वाला भागफ़ल इन्टू अभी का टूटल भागफ़ल प्लास्ट लास्ट भागफ़ल जो है उसका एस्क्वाइर देखिए अगर दूस्तो आप यहां से दूस्तो जीरो से स्टार्ट करके 1,2,3,4,5 इस्तरों बेटा तो दूस्तो यह हिसाप कर दिजिए यह कलकुलेशन करने का बाद आपका जो रिजल्ट आएगा दूस्तो यह हो जाएगा कोच इस्तरों दूस्तो आपको यहां पर जीरो से लेकर सुरू करके 1,2,3,4,5,6 इस तरह करके करके टूस्तो इस नमबर अगर हम यहां पर बेटाते हैं और उपर में 1 बेटाना पड़ेगा तो यह और 1 मांटिप्लाई करने से मतलब तो यह सेम नमबर होगा दिखा जाएगा है दूस्तो पहला वाला भागफल मतलब 8 into अभीका जो टूटल भागफल मतलब 82 होगा प्लास लास्ट भागफल हम 2 बेटा है इसलिए 2 होगा 2 का S2 तो दूस्तो इसका कल्कुलोशन करने से यह आजागा 19684 अगर 19684 हम यहां पर बेटाते हैं और उपर में 2 बेटाएंगे तो इसका गु डिबाइडेन में जो नमबर है यह इससे बड़ा है तो आएए हम लोग 3 बेटा के कोशिश करते हैं इस तरो करके करके 3, 4, 5 से अप्टायल करते हैं अगर हम यहां पर 5 बेटा हैंगे तो दूस्तो क्या होगा 30 into previous कुशंट मतलब 8, 5 और last कुशंट मतलब 5 हो गया उसका square last मे plus करना है तो दूस्तो यह जो है तिनो multiply कर दिजिए 30 into 8 into 85 उसके बाद plus 5 square मतलब 25 plus कर दिजिए इसका calculation कुछ इस तरो आजगा 20425 यह जो है दूस्तो 20425 यहां पर आपको divisor में बेटाना है उसके बाद दूस्तो यह divisor और उपर में जो भागफल में कॉशंट में आप 5 दिजिए करके देख लिजिए answer कितना आ रहा है इस result को आपको dividend का नीचे बेटा दना है बेटा के उसके बाद आपको minus कर दना है तो दूस्तो अगर हम लोग यहां पर जैसे यह 5 बेटा है हो तो इतना हो रहा है सापूस अगर हम लोग 6 बेटा थे तो देखी result किया आ जाएगा 30 into 8 into 86 plus 6 square तो यह दूस्तो इसका result कुछ इस्तर आ जाएगा जो कि दूस्तो आप लोग देख सकते हैं उसके बाद उपर में भी 6 होगा तो 6 से multiply होगा multiply होके यह डिवाइडेंट में बेटेगा अब जैसे डिवाइडेंट में बेटेगा यह देखिए यह जो number है दोस्तो यह number हमारा इदर में जो संख्या available यह से बड़ा है इसलिए यह नहीं होगा उपरवाला संख्या जो यह सही है मतलब 5 ही बेटाना पड़ेगा और 5 बेट का है इसे तो काम हम लोग भाग जीसा ही कर रहा है लेकिन थुड़ा सा डिवारास होता है उसके बाद दूस्तों next group जो है त्री डिजिट का यह तिरी डिजिट एक साथ इहां पर उतार दीजिए उतार के इहां पर बेटा दीजिए उसके बाद यह भाग सान दे दीजिए अ दोस्तों साफोस हम लोग यहां पर 0 बेटाएंगे 1 बेटाएंगे 2 बेटाएंगे 3 इस तरह करके करके ट्रायल और रिजाल्ट देखके देखके आगे बढ़ते रहेंगे जब तक ना हमारा required result आजाए sufficient result जब तक ना आजाए तब तक हम लोग कोशिश करते रहेगा अगर हम 1 बेटा आता है दोस्तों इहां पर तो क्या हो जाएगा 30 into previous question हो जाएगा 85 और present का जो question है 851 मतलब 851 हो जाएगा plus last question है अभी 1 बेटा या तो 1 square तो दोस्तों यह result जो हता है यह calculation करने के बाद जो result हता है यह हो जाएगा हमारा formula मतलब divisor का divisor में कितना बेटेगा बाजक में क सबसे बड़ा बात होता है दोस्तों इहां पर तो इसका मतलब है भाजक पर यहां पर बैटेगा और अगर हम उपर में 1 बेटा के multiply करते हैं दोस्तों यह same ही number आएगा लेकिन यह number जो हमारा dividend में जो number है इससे बहुत ही चोटा है तो आयो दोस्तों 2 बेटा के कोशिश करते ह है देखते हैं क्या होता है अगर हम 2 बेटाते उपर में तो इसका डिवाइजर में इस्तरों होगा 30 इंटू प्लास लास्ट कुछ इस्तरों आ जाएगा 217-2604 तोस्तों यह अगर हम लोग इहां पर बैटाएंगे और उपर में 2 रहेगा तो 2 का साथ जब यह multiply हो जागा त तो इसका रिजल्ट कुछ इस्तरों देखिए दूस्तों आ रहा है तो यह रिजल्ट दिखा जा रहा है कि उससे चुटा है तो आएए दूस्तों हम लोग आगे बढ़के देखते हैं 3 बेटा के देखते हैं क्या होता है अगर हम लोग इहां पर 3 बेटाते हैं तो जो पेज present quotient जो है 853 हो जाएगा plus last quotient मतलब अभी का जो बेटा है 3 इसका square दोस्तो ये पुरा calculation करके इसका result कुछ इस तरवाए जाएगा उसके बाद ये अगर हम लोग भाजक में बेटाते हैं मतलब ये divisor में बेटाते हैं तो दोस्तो dividend में मतलब अंदर वाला कुटा में क्या होगा उपर में 3 बेटा है इस 3 का साथ multiply होके मतलब गुना होके उसके बाद divide इनने बेटागा है देखिए दोस्तो 3 से multiply करने का बाद जिसे हम 3 से गुना करते हैं तो इसका result कुछ इस तरव आ जाएगा तो आपको यहाँ पर यह जो result है यहाँ पर बेटा देना है आप दख सकते हैं दोस्तो इसका बुरा लगबग समना समने में ही आ गया है और दोस्तो इस तरो आप फोर्दे की भी try कर सकते हैं लेकिन तो आपको देखने में मिल जागा कि फोर दिने से यह नंबर जो है अमारा नंबर से जदा हो जाएगा इसलिए यह ही नंबर सही है अभी यह जो नंबर आपने बेटा है उपर का नंबर से निचे वाला नंबर को मैनस कर देजिए जिस्तरो ओरिजिनियल भाग प्रोसेस में जिस्तरो होता है डिवैड में जिस्तरो होता है उस्तरो निचे वाला लाइन को उपर वाला नंबर से जद मैनस कर देजिए मतलब सब्ट्रेक कर देजिए घटा देजिए घटा के यहां पर बेटा देजिए अभी क्या हो गया दोस्तो नेक्स्ट पार्टिशन का ग्रूप में जो त्री डिजिट है ये तिनों डिजिट को एक साथ यहां पर उतर के बेटा दिजिए और यहां पर जो है सिम टू सिम पेले जिस्तरों दियता ऐसा एक भाग का ये सन दे दिजिए अभी दूस्तो बात है उपर में कितना बेटा होगा सबसे बड़ा बात है दुस्तों ये है भागफॉल और ये है भाजोक यहां पर कितना बेटा होंगा ताकि ये दुनों का गुणा करने से मर्टिपलाई करने से यह जो नमबर है यह होगा या तो उससे कॉम होगा तो आए दुस्तो पेले जिस्तरों दिखाये था उस तो टूटेल कोशंट आभी का जो टूटेल कोशंट है टूटेल भागफ़ल 8538 प्लास लास्ट कोशंट लास्ट में जो बेटा आया हूं भागफ़ल में यह 8 उसका एसकोयाद दोस्तो इसका कल्कुलेशन करने से रिचाल्ट कुछ इस्तरो आ जाएगा देखिए दोस्तो यह बहुत बोड़ा एक नंबर देखिए आप लोगको दिखा रहा हूं ताकि आप लोगको पुरा समझ में आ जाए पुरा पोसेश तो दोस्तो इहाँ पर अगर हम यह बेटा थे भाजक में तो उपर में तो 8 है मतलब 8 है तो उससे माल्टिप्लाई होगा गुना होगा दोस्तो इसका जो रिचाल्ट होगा यह जो नंबर है इस नंबर से कौम होना पड़ेगा तो देखिए दोस्तों यह गुना करके हम लोग देखते हैं इसका रिजल्ट क्या आता है दोस्तों आप लोग सोच सकते हैं कि मैं डिरेक्ट 8 क्यों बैटा दिया क्योंकि मैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरों करके करते हैं आगे बढ़ते गिया हैं उसके बाद आभी आप लोग को 8 से दिखा देता हूं उसके बाद 9 से भी दिखा दूगा क्योंकि आप लोग को पुरा एक-एक करके दिखाऊंगा तो वीडियो पुरा लंबा हो जाएगा आप लोग भी बोरिंग लग जाएगा तो देखिए ये क्या हो रहा है दोस्तो इसका जो result है कोछ इस तरव आ जाएगा तो आप लोग देख सकते हैं कि दोस्तो इह जो result आएगा ये result हमारा dividend में मतलब दायार में हमारा जितना number है इस number से बहुती चोटा है मतलब ये जो number दिखाई दे रहा है ये number से चोटा है इसका मतलब है हम लोग next में आवरेक कोशिश कर सकते है 9 beta के तो अगर हम उपर में 9 beta थे बागफोल में तो अभी आपका diviser में क्या होगा मतलब left side में ये भाजक में क्या होगा इसका जो rule है दोस्तो 30 into previous question पहला भागफोल ये आपर दिखाई दे रहा है 853 था मतलब 853 into total question मतलब फिलहल पूरा भागफोल जो है अगर हम 9 beta थे तो 8539 उसके बाद plus last में जो अभी beta है भागफोल में उसका square 9 square तो दिखे उसका total result कितना आता है दोस्तो इसका total result कुछ इस तरह आ जाएगा आप लोग देख सकते हैं ये जो result है ये हम लोग diviser में बैटाऊंगा यहां पर बैटाऊंगा मतलब भाज़क जिसको बुला जाता है दोस्तो ये सबसे जो रूवी rule होता है दोस्तो इस फ्रूलो करने का अभी ये जो diviser है दोस्तो आप लोग को मालूम है ये diviser से ये जो उपर में भागफल में बेटाया हो 9 इससे multiply होगा इससे multiply कुनने का बाद में जो जो result होगा ये आपका right side में जो dividend में जो भाज़ में जो number है उस numbers का बुराबर या तो उस number से कौम होना चाहिए तो देखिए दोस्तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है ये number लगबग उसका सामने में आया है मतलब ये सही रहेगा क्योंकि 9 से जड़ा तो हम लोग बेटा नहीं सकते है एक कुटा में तो दोस्तो दस बेटा नहीं सकते है तो 9 ही आयस्ट होई सकता है 9 तोक हम लोग बेटा के देख लिए हो कि ये number का result कोच इस तरो आता है अभी ये जो result आया दोस्तो उपर वाला से निचे वाला से क्या को माइनास कर देना है मतलब घटा देना है उसके बाद सब्टेट करने के बाद जो result आएगा ये निचे में बेटा दीजिए जिस तरो हम लोग simple भाग में करते है उच्छा same to same ये आपर बेटा दीजिए उसके बाद दुस्तो next में आपको क्या करना है last partition में जो 3-digit group रहे गया है उस 3-digit को यहाँ पर बेटा देना है एक साथ में करके अभी दुस्तो ये हो गया dividend अभी यहाँ पर diviser में भाजक में इसा एक संक्या बेटाना है कौन बेटेगा जो उपर में हम लोग भागफल में जो संक्या बेटा होंगा उसका उपर depend करके दुस्तो ये होता है जो कि ये multiply करने से ये जो नमबर last हो गया है अभी इस नमबर के साथ पुरा बराबर हो जाए या तो उससे चुटा हो लेकिन दुस्तो ये last digit में 6 आ रहा है आप लोग last digit में 6 देके आंदजा लगा सकते है कि उपर में ये 6 ही होगा क्योंकि जब unit digit में एकाई अंक का पहला digit में अगर 6 रहता है तो ये तिन बार गुना करने से last में 6 ही आता है इसलिए ये idea से हम लोग बोल चकते है कि इसका last में 6 ही आएगा तो दुस्तो जब 6 बेटाएंगे तो present question क्या होगा तो दुस्तो ये जो diviser है क्या होगा 30 into 8539 और present question होजगा 85396 plus last question square मतलब 6 square दुस्तो इसका calculation पुरा करने से देखिए क्या आता है दुस्तो ये जो rule है ये rule आपको समझना बहुत ही ज़रुरत है ये rule जो है ये कहता है कि कोई साभी time में जो diviser होगा जो भाजोग होगा वो आपको किस तरो identify करना है किस तरो निन्ना करना है ये सबसे बड़े बात है ये दुस्तो आपको इस तरो करना है कि आपका ये पुरा चीज भागफल का उपर डिपेंड करेगा मतलब कसंट का उपर उपर में आपने जो संख्या बेटा है उसका उपर डिपेंड करके होगा आप एक बेटा के दू बेटा के इस तरो कोशिश करते रहे है उसके बाद उसका जो ये होगा result होगा दोस्तों कि डिबाइजर को आपको इस तरो बेटाना होगा 30 इन्टू पेलावाला भागफ़ल मतलब पिभियास कोशंट इन्टू मतलब माल्टिप्लाई करके आभी का जो टुटेल कोशंट मतलब पुरा संख्या जितना उपर में है प्लास लास्ट कोशंट मतलब प्लास्ट में आपने जो संख्या बेटाया है उसका स्कोयार प्लास करना है उसके बाद दूस्तो जो नंबर यह दिखाई दे रहा है यह हो गया 21875893356 यह नंबर यहां पर हो गया दूस्तो अब जब इस नंबर से जब हम लोग 6 को इस नंबर को जब हम लोग 6 से माल्टिप्लाई करते है यहां पर दिखाई दे रहा है दूस्तो आप कुछ से देख लीजिए यह जितना संख्या यहां पर बचा है उस संख्या के साथ पुरा बराबर हो जाएगा अगर बराबर हो गया तो सही है अगर नहीं भी हुआ तो कोई बात नहीं पाद में हम लोग उसको डेसिमेल देके दसमलब देके हम लोग और भी आगे बढ़ सकते हैं लेकिन दूस्तो यहां पर तो मिल ही जाएगा यह संख्या क्योंकि यह इंटिजार नंबर है जिसका क्यूब रूट भी इंटिजार ही आएगा नेचरेल नंबर है नेचरेल नंबर में ही आएगा उसमें दसमलब का कोई जरूरत नहीं है डेसिमल पॉइंट का कोई जरूरत नहीं है इसलिए मिल ही जाएगा अगर आपको दसमलब संख्या है फिर भी कोई problem नहीं है दस्मलब देने का बात right में यह दिखे दिस्तो मिल ही गया है दस्मलब देने का time में क्या होता है दस्मलब देने का बाता में right में 3-3-0-1-7-7-7 करके आपको उतर के same process मन के चनला पड़ेगा तो यह दिखे दिस्तो इसका जो result है cube root जो देखे गया था इसका result है 85396 तो इस तरह करके दोस्तो आप कितना भी बड़ा number क्यूना हो जाये कितना भी बड़ा large number क्यूना हो जाये कोई सा भी type का number क्यूना हो जाये मतलब उसका cube root असानी से निकाल चकते देखिए दोस्तो इसका cube root 85396 से यह हो गया आंसर तो दुस्तों हो सकता है कि बहुती लेंदी प्रसेस है आप लोगों को समझने में तुड़ा पाहिम लग जाए लेकिन तुड़ा कोशिश कीजिए बहुती मज़द